पूरी दुनिया कोरोना वायरस संक्रमण की वजह से घरों में कैद है। इसकी वजह से कई तरह की मुश्किलें पेश आ रही हैं। आर्थिक गतिविधियां ठप हैं और बेरोजगारी बढ़ गई है। लेकिन लॉकडाउन का पर्यावरण पर अच्छा असर देखने को मिला है। धरती की घुटती सांस लौटने लगी है। कवर स्टोरी में इसी बदलाव की बात। मार्च के महीने से कार्बन उत्सर्जन में कमी आई है। जब दुनिया के अधिकतर हिस्सों में लॉकडाउन लगा हुआ था, तब हर रोज होने वाले उत्सर्जन में 17% से भी ज्यादा की गिरावट आई थी। मगर वैज्ञानिकों का कहना है कि ग्रीन हाउस गैसों में आई ये कमी स्थायी नहीं है। हालांकि अगर इससे सबक लिया गया तो आने वाले समय में पर्यावरण के गंभीर संकट से बचा जा सकता है। बीबीसी संवाददाता डेविड शुकमन की रिपोर्ट।
कोरोना काल में दुनिया भर में कई कमाल के बदलाव देखने को मिले हैं। भारत की व्यस्त सड़कें थोड़ी शांत नजर आती हैं और सांस लेने का एहसास बदल गया है। चीन की विश्व प्रसिद्ध दीवार भी साफ-साफ नजर आने लगी है। आमतौर पर प्रदूषित रहने वाला पेरिस स्वच्छ हो गया है। वायरस के खिलाफ जंग ने दुनिया के कई देशों की अर्थव्यवस्था को भारी नुकसान पहुंचाया है और उसे सुस्त कर दिया है, पर इससे हवा साफ हो गई है और धरती को गर्म करने वाले कार्बन उत्सर्जन में कमी आई है। पूरी दुनिया की सड़कों पर ट्रैफिक में कमी देखने को मिल रही है। बिजली की कम मांग से भी बड़ा बदलाव आया है। विमानों के जमीन पर खड़े होने और बेहद जरूरी उड़ानों की वजह से हवा में कार्बन की मात्रा कम हुई है। ये पैटर्न दुनिया भर में देखा जा रहा है। यहाँ रंग जितना हल्का है, उसका मतलब है कि उत्सर्जन में उतनी ही कमी। कुछ देशों में उत्सर्जन लौट रहा है, पर फिर भी ये एक बड़ा बदलाव है।
The fall in emissions
उत्सर्जन में हम प्रतिदिन करीब 17% की कमी देख रहे हैं, जो बहुत बड़ी बात है। हमने ऐसा पहले कभी नहीं देखा। रोड ट्रांसपोर्ट में कमी की वजह से ही ये बदलाव आया है।
driven by changes in road transport.
पर चीन ने अब लॉकडाउन हटा दिया है और वहां सड़कों पर ट्रैफिक बढ़ने से उत्सर्जन में बढ़ोतरी हुई है। कार्बन में कमी कोई हमेशा के लिए नहीं आई है।
On some key roads, the traffic is starting to come back a bit as the lockdown is the impact of the different restrictions on the environment is really striking.
लॉकडाउन के खुलने से मुख्य सड़कों पर ट्रैफिक बढ़ने लगा है, पर कई तरह की पाबंदियों का पर्यावरण पर काफी हैरान करने वाला असर हुआ है।
Not only are those carbon emissions down, the quality of the air has got a lot better.
कार्बन उत्सर्जन के साथ हवा की गुणवत्ता में भी सुधार आया है। कई तरह के प्रदूषणों में काफी गिरावट देखी गई है, पर जैसे-जैसे अर्थव्यवस्थाएं सुधरने लगेंगी, वैसे ही शहरों में जहरीली हवा का असर दिखने लगेगा। विशेषज्ञों को लगता है कि इस संकट ने हमें दिखा दिया है कि प्रदूषण पर काबू पाया जा सकता है।
A very unfortunate natural experiment, but it does really show us by vehicles on our road, or changing to electric vehicles, we can immediately reduce air pollution, which is a very, very important message.
ये एक दुर्भाग्यपूर्ण प्राकृतिक प्रयोग है, पर यह हमें बताता है कि अगर हम सड़कों पर गाड़ियां कम कर दें और इलेक्ट्रिक गाड़ियों का इस्तेमाल करें तो हम वायु प्रदूषण कम कर सकते हैं और यही सबसे अहम संदेश है।
कई शहर लोगों को साइकिलिंग और पैदल चलने के लिए प्रोत्साहित कर रहे हैं, जिससे वो बीमारी से भी बचे रहें और प्रदूषण भी कम हो। वो उम्मीद कर रहे हैं कि वायरस के खौफ के बीच एक स्वच्छ भविष्य की बुनियाद रखी जा सकती है।
कोरोना वायरस संक्रमण के बाद लॉकडाउन के चलते प्रदूषण कम हुआ है, लेकिन कई जगह कुदरत के प्रकोप से महामारी फैलने का डर बढ़ गया है। चाहे तूफान अम्फन हो, युगांडा में आई बाढ़ हो या फिर प्रशांत द्वीप समूह के देशों का चक्रवात हो, इन आपदाओं की वजह से हजारों लोग विस्थापित हुए और अब कैंपों में रहने को मजबूर हैं। ये तस्वीरें बांग्लादेश के कैंप की हैं, जहां तूफान अम्फन की वजह से विस्थापित हुए लोगों को रखा गया है। यहां देखा जा सकता है कि कई लोगों ने मास्क नहीं पहने हुए हैं और उन्होंने उचित दूरी भी नहीं बनाई हुई है, जिससे कोरोना वायरस का खतरा बरकरार है। बांग्लादेश में अभी कोरोना वायरस के 28,511 मामले हैं और 408 लोगों की जान जा चुकी है। और ऐसे कैंपों में कोरोना के इस दौर में रहना कितना खतरनाक है और क्या दुनिया भर की एजेंसियां यहां के हालात सुधार सकती हैं, बता रहे हैं बीबीसी पर्यावरण संवाददाता नवीन सिंह खड़का।
जो ये बड़े-बड़े जो ह्यूमैनिटेरियन एजेंसीज हैं, जैसे कि यूएन की या फिर रेड क्रॉस या ऑक्सफैम, इन्होंने हमें क्या बताया है कि संसार के विश्व की जग, अलग-अलग जगह पर, जैसे कि आप देखिए पूर्वी अफ्रीका में जो हुआ, अब भारत में जो हो रहा है, और जैसे कि पैसिफिक आइलैंड्स जैसे कि Fiji, Vanuatu, Tonga, Solomon Islands, यहाँ सब इन्होंने क्या देखा कि ये जो एक्सट्रीम वेदर इवेंट्स, जब मौसम इतना बिगड़ता है और जो चरम मौसम की जो इम्पैक्ट्स हम देखते हैं, चा, चाहे वो समुद्री आंधी हो या फिर भारी बरसात या फिर लैंडस्लाइड्स वगैरह, इसकी वजह से जब लोग डिस्प्लेस हो जाते हैं, घर घर से भाग भाग जाने की मजबूरी होती है, तो उनको जहां ले जाया जाता है, जो इवैक्यूएशन सेंटर्स हैं, वहां कोविड नाइनटीन की गाइडलाइंस जैसे कि सोशल डिस्टेंसिंग वो मेंटेन करना, वो करना असंभव होता है। इसी तरह से पानी या फिर साबुन ये उतनी आसानी से उपलब्ध नहीं होता है। और जब मैंने भारत के लोगों से, जैसे कि उड़ीसा या फिर पश्चिम बंगाल के लोगों से बात की, उनका भी यही कहना था कि अब उन्हें डर है कि ये जो जहां वो उनको ले जाया जाएगा वहां काफी भीड़ होगी। और ये भी बता रहे थे कि इन ये जो इवैक्यूएशन सेंटर्स है उनमें से कई जो है वो क्वारंटाइन सेंटर के रूप में पहले उनकी इस्तेमाल किया गया था उस जगह की, तो ये भी डर है। ये जो ह्यूमैनिटेरियन एजेंसीज हैं, इनका ये कहना है कि जब वो आप राहत की सामग्री वितरण करते हैं, जैसे कि खाना या फिर दूसरी चीजें, उसमें वो खाना और वो जो पैक्स होते हैं या फिर कोई कंबल हो, वो जो आप वहाँ इसमें लिखते हैं वो चीजें सामग्री में, राहत सामग्री में, उससे भी शायद लोगों को कुछ याद आए और वो कुछ करें, ये एक आशा है। लेकिन ये सब मानते हैं कि इतना आसान नहीं है। इसके लिए विश्वव्यापी रूप में इस बारे में चिंतन मनन करके नया जो नीति है वो तय करना है।
तूफान अम्फन ने जहां बांग्लादेश और भारत के कुछ राज्यों में काफी तबाही मचाई है, वहीं पूर्वी अफ्रीकी देश युगांडा में बाढ़ ने लोगों की मुसीबत और बढ़ा दी है। पश्चिमी युगांडा के कसीस जिले में हाल ही में यह भयंकर बाढ़ आई थी। बाढ़ की वजह से यहां सैकड़ों लोग विस्थापित हुए हैं। रेड क्रॉस के राहत कर्मियों का कहना है कि इस वक्त बाढ़ प्रभावित हजारों लोग चर्च और स्कूलों में शरण लिए हुए हैं। इन जगहों पर पानी, साबुन और साफ सफाई की कमी है। बाढ़ की वजह से लगभग छह देशों में सैकड़ों लोगों की मौत हो गई है और लाखों लोग विस्थापित हुए हैं। युगांडा में कोरोना वायरस के कुल 145 मामले हैं और अभी तक इससे किसी की जान नहीं गई है। पर कहीं बाढ़, कहीं तूफान, कहीं गर्मी में ओलावृष्टि, इस साल जो कुछ भी देखने को मिला वो मौसम के हिसाब से सामान्य नहीं था। ये क्यों हो रहा है और क्या इसे रोका जा सकता है, इस बारे में बता रहे हैं नवीन सिंह खड़का।
जो क्लाइमेट चेंज, जो जलवायु परिवर्तन के वैज्ञानिक हैं, इनका वार्निंग और एक के बाद एक जो रिपोर्ट्स आए हैं, इनका ये कहना है कि जो समुद्री आंधी या फिर जो चरम मौसम प्रणाली जो है, जैसे कि भारी बरसात होना या फिर जो लैंडस्लाइड्स वगैरह, ये जो एक्सट्रीम वेदर इवेंट्स है, ये अब बढ़ता ही जाएगा। जो जिस तरह से पृथ्वी की तापक्रम बढ़ रहा है और फिर जो समुद्र की पानी जिस तरह से गर्म हो रहा है, इसकी वजह से ये सब चीजें जो है ये बढ़ता ही जाएगा। और उसके साथ साथ भी ये जो ग्लोबल वार्मिंग की वजह से दूसरी तरह की वायरस महामारी फैल गया, तो इससे कैसे बचना, ये जो दो दो तरह की मार है, ये अब बहुत ही बड़ा चुनौती बनता जा रहा है।